तो ये देखिए कितनी कलरफुल, कितना अच्छा लग रहा है ना देखने में। तो ये मैंने बसंत पंचमी बनाई थी, पीला भोजन। आप किसी भी उस पर बना सकते हैं, गुरुवार के दिन भी बना के खा सकते हैं। आप बस लहसुन प्याज को स्किप करें अगर तो। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। और अगर आपको ये देखने में अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
हेलो एवरीवन, मैं Priya स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल वंडरिंग Priya में। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए आज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो बने रहिए मेरे साथ और पूरा वीडियो देख के जाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो देखिए मैंने गैस पे चढ़ा दिया एक कुकर और कुकर में ऐड कर रही हूँ मैं सरसों का तेल और मैं उसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच जीरा। जब तेल गर्म हो जाएगा तो हम जीरा डालेंगे, चटक जाएगा। उसके बाद हम मैंने एक मिर्च के दो टुकड़े करके उसमें डाल दिए हैं और मैंने एक कटोरी भर के चॉप अनियन डाल रही हूँ मैं। आप चॉप करके डालें, पीस के ना डालें। चॉप करके डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और मैंने दो तेज़ पत्ते को भी ऐड कर दिया है। मैं आपका बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करूँगी, फटाफट बताऊँगी। तो देखिए हमें इतनी स्टेज तक इसको पकाना है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन नहीं करना। और मैं इसमें ऐड कर दूँगी मसाले। तो मसालों में मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पे एक चम्मच भर के हल्दी और एक चम्मच सब्जी मसाला। आपके पास अगर बिरयानी मसाला है तो आप वो डालिए और दोनों को पानी डाल के अच्छे से तीन से चार मिनट तक कुक करेंगे पानी डालने के बाद में। फिर उसके बाद जब मसाले अच्छे से पक जाएंगे तब हम ऐड करेंगे इसमें सब्जियों को। तो देखिए मैंने गाजर, मटर, गोभी, आलू, बीन्स सारी सब्जियां खूब सारी ली हैं और ये सारी सब्जियों को मैं इसमें ऐड कर दूंगी। और सब्जियों को भी हम तीन से चार मिनट तक चलाते हुए अच्छे से पकाएंगे जब तक हमारी सब्जियां अच्छे से कुक ना हो जाएं और मसाले का फ्लेवर सब्जियों के साथ मिक्स ना हो जाए। तो आप में किस किस को tehri खाना बहुत पसंद है? यूपी में तो इसे tehri बोलते हैं, आपके यहाँ क्या बोलते हैं तो बताइएगा। बिरयानी अलग तरीके से बनाई जाती है और ये अलग तरीके से बनती है, लेकिन इसे बनाना बहुत ही ईजी है और टेस्ट बिरयानी के जैसा ही आता है। तो जो जो वेज वेजिटेरियन है ना, इसे ज़रूर बना के खाएं। आप इसमें सोया चंक्स भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी टमाटर, मैंने दो टमाटर को चॉप करके डाला है। पीस के आप मत डालिएगा कोई भी चीज़ इसमें, जितना आप चॉप करके डालेंगे उतना ही अच्छा इसमें फ्लेवर आएगा। तो अब हम टमाटर के बाद इसमें ऐड कर देंगे नमक, क्योंकि हम इसमें चावल भी ऐड करेंगे तो इसलिए हमें नमक ऐड करना कंपलसरी है और थोड़ा ज़्यादा ही नमक ऐड करें क्योंकि चावल जो है वो नमक को एब्जॉर्ब कर लेता है। और इसके बाद हम इसे मिक्स मिक्स करेंगे और फिर दो से तीन मिनट तक अच्छे से चलाते हुए पकाएंगे जब तक टमाटर हमारे आधे सॉफ्ट ना हो जाए और खूब अच्छा फ्लेवर इसमें मिक्स ना हो जाए मसालों का। उसके बाद में ही हम इसमें चावल ऐड करेंगे। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे चावल।
तो चावल को मैंने पहले ही धुल के रख लिया था और इसको मैंने थोड़ी देर के लिए सोख भी कर दिया था। तो ये सारे मैंने एक कटोरी चावल लिए थे और ये चावल को मैं ये रेगुलर चावल है जो मैं रोज़ रेगुलर बनाती हूँ, वही वाले चावल से मैं बना रही हूँ। तो इसको इसमें मिक्स करेंगे और चावल को भी हम दो से तीन मिनट तक इसके साथ में अच्छे से कुक करके पकाएँगे, पानी बिना डाले हुए। जबकि मसाले में जब हम चावल को अच्छे से कुक करेंगे तो इसका फ्लेवर बहुत ही टेस्टी हो जाएगा और इसमें इसके सारे फ्लेवर मिक्स भी हो जाएँगे। तो इस तरीके से हम चलाते रहेंगे और उसके बाद में जब हमें लगेगा कि ये चावल भी अच्छे से मसाले में मिक्स हो गए हैं और उसका फ्लेवर मिक्स हो गया तो हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। पानी हम ऐड कर रहे हैं यहाँ पे एक डेढ़ गिलास पानी मैं डाल रही हूँ, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाल रही हूँ क्योंकि फिर बहुत ज़्यादा पानी डालने से बहुत गीला हो जाएगा। तो बस जितना हमें यहाँ पे चावल है उसके बराबर में ही पानी ऐड करना है क्योंकि इसमें सब्जियाँ भी हैं। तो मैंने डेढ़ गिलास लमसम पानी ऐड किया था और हम लीड लगा के इसको दो सीटी आने तक मीडियम फ्लेम पर कुक कर लेंगे। फिर उसके बाद हम देखते हैं इसको। तो देखिए दो सीटी आ गई हैं और स्टीम भी निकल गई। तो चलिए खोल के देखते हैं। तो ये देखिए कितनी यम्मी सी tehri बन के तैयार है। चलिए मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए लग रही है ना आपको अच्छी? तो प्लीज़ ये अगर आपको अच्छी लग रही है तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें अगर आप मेरे चैनल में पहली बार देख रहे हैं और पहले से है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताएँ कि आपको ये कैसे लगी और बता बनाने का मेथड कैसा है। बहुत इजी है, आप फटाफट इसे बना सकते हैं। तो ज़रूर बनाइए और इन्जॉय करिए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करिए। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय और कमेंट करना तो बिल्कुल भी ना भूलें।